दोस्तों, एक लॉफ्ट, गैरेज या तहखाने की सफाई करना बहुत ही बोरिंग काम हो सकता है, लेकिन क्या हो अगर उस काम को करते हुए आपको एक छुपा हुआ खजाना मिल जाए। दोस्तों, दुनिया भर के घरों में धूल-मिट्टी में लिपटी हुई बहुत सारी चीजें होती हैं जिनकी कीमत सैकड़ों या कभी-कभी हजारों डॉलर्स में भी हो सकती हैं। आपको आश्चर्य होगा कि पुराने गेमिंग कार्ट्रिज और अनोखे ट्रेडिंग कार्ड से लेकर लंबे समय से भूले बिसरे खिलौनों और किताबों तक इन दिनों एक कीमती चीजों के रूप में ये सब क्या मायने रखता है। इसके साथ ही आइए ढूंढते हैं आपके घर की कुछ सबसे कीमती चीजों को जो आपको मालामाल कर सकती हैं। Computer cash out. दोस्तों, 2015 में अपने गैरेज की सफाई करते समय सैन फ्रांसिस्को की एक महिला को एक ऐसा कंप्यूटर मिला जिसका इस्तेमाल उसके परिवार वालों ने सालों से नहीं किया था। वो बिना सोचे समझे अपने पड़ोस के रिसाइकलिंग सेंटर में उसे छोड़कर चली गई और फिर कभी दिखाई नहीं दी। लेकिन जब वहां मौजूद स्टाफ ने उस कंप्यूटर को देखा तो उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। ये कोई पुराना कंप्यूटर नहीं था, ये एप्पल वन था, जिसे एप्पल के फाउंडर स्टीव जॉब्स और स्टीव वोज़नियाक ने अपने पहले कंप्यूटर के रूप में बनाया था। उनमें से सिर्फ दो सौ उन्नीस सौ छिहत्तर में बनाए गए थे, लेकिन तब से एप्पल की लगातार बढ़ती हुई कामयाबी को देखते हुए कंपनी को अपनी शुरुआती दौर में मदद करने वाले ये कंप्यूटर आज बेहद कीमती हैं। कितनी कीमती? <laughs> वेल, नीलामी में इस बूढ़ी औरत के द्वारा छोड़े गए इस मॉडल ने दो लाख डॉलर की भारी भरकम कमाई की थी। लेकिन 2014 में ठीक एक साल पहले एक और एप्पल वन मिला जो कि 40 साल से एक शख्स के बेसमेंट में पड़ा हुआ धूल खा रहा था। नीलामी में इसके तीन लाख डॉलर में बिकने की उम्मीद थी, लेकिन इसके बदले नौ लाख पांच हजार डॉलर मिले। तब से बाजार में एक और एप्पल वन आया है और एक दशमलव पांच मिलियन डॉलर की मांग कर रहा है। तो बच्चों, आप अपने दादा दादी को उनके घरों की साफ सफाई करने में मदद करते रहिए, नहीं तो वो आपकी विरासत को बिना जाने समझे ही कूड़ेदान में डाल सकते हैं। लिमिटेड लेगो। दोस्तों, ऐसा कोई बच्चा नहीं है जिसने लेगो खिलौनों के साथ ना खेला हो। आप उन चमकदार ईंटों और जानी पहचानी पीली आकृतियों का इस्तेमाल करके अपना मनचाहा कुछ भी बना सकते हैं, लेकिन भले ही इसके बहुत से डिजाइन एक जैसे हो सकते हैं, लेकिन सभी लेगो खिलौनों को एक जैसा नहीं बना गया है। मार्वल जैसी बड़ी फ्रेंचाइजी के साथ पार्टनरशिप करके लेगो ने फैंस के इकट्ठा करने के लिए कुछ छोटे सुपर हीरो बनाए थे, जैसे कि limited edition comic con 2013 series. Avengers की रिलीज के एक साल बाद मार्वल का पागलपन अपनी ऊंचाइयों पर था, इसलिए इन कीमती चीजों को सिर्फ लॉटरी में ही जीता जा सकता था। अब अगर आप भी मेरी तरह एक नौसिखिए हैं तो आप सोच रहे होंगे कि इस तरह का एक अजीब लेगो प्राइस सिर्फ एक अच्छा सा गिफ्ट हो सकता है। शायद आपने इसे किसी खिलौने के डिब्बे में रख दिया हो या किसी चैरिटी को दे दिया हो। मेरा मतलब है कि ये सिर्फ लेगो है, ठीक है ना? गलत। इनमें से कुछ लेगो फिगर्स जैसे स्पाइडरमैन और स्पाइडर वुमन इतने रेयर थे कि उस समय ईबे पर उनके लिए साढ़े तीन सौ डॉलर से ज़्यादा की बोली लगाने वाले कलेक्टर मौजूद थे। और तब से जैसे जैसे मार्वल की लोकप्रियता बढ़ी, तब से उनकी कीमत भी बढ़ गई है। फिलहाल स्पाइडर वुमन की नीलामी की कीमत करीब पाँच हजार आठ सौ डॉलर है, जबकि स्पाइडरमैन की कीमत करीब सोलह हजार डॉलर है। वाह, अब इसे कहते हैं सैलरी का असली फर्क।
बेशकीमती पोकेमोन कार्ड। दोस्तों, जून 2021 में यूट्यूब सुपरस्टार और प्रोफेशनल इडियट लोगन पॉल ने असली बॉक्सर फ्लाइड मेवेदर के खिलाफ रिंग में कदम रखा और एक पोकेमोन कार्ड गले में पहने हुआ था। लेकिन ये कोई पुराना पोकेमोन कार्ड नहीं था, ये चरीजार्ड का पहला एडिशन था, जिसके बारे में लोगन ने दावा किया था कि इसकी कीमत एक मिलियन डॉलर थी। जरा रुक जाइए, थोड़ा बैक कीजिए। एक सिंगल पोकेमोन कार्ड जिसे मैं बचपन से इधर उधर लेकर भागता था, उसकी कीमत एक मिलियन डॉलर है। ये पागलपन है है ना? वेल, पूरी तरह से नहीं। जो लोग नहीं जानते, मैं उन्हें बता दूं कि उन्नीस में इंटरनेशनल लेवल पर जाने से पहले पोकेमॉन ट्रेडिंग कार्ड गेम को पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में जापान में लॉन्च किया गया था। पोकेमॉन कार्ड के एक पैकेट की कीमत लगभग चार डॉलर थी, जिसमें बच्चे पूरे 102 कार्ड के बेस सेट को इकट्ठा करने के लिए सैकड़ों डॉलर खर्च किया करते थे। लेकिन ये जल्दी ही अपने मार्केटिंग, एनिमेशन और वीडियो गेम की लोकप्रियता से दुनिया भर में एक सनसनी बन गया और बाद के एडिशन में कई और कार्ड जारी किए गए। आज ये अनुमानित 105 बिलियन डॉलर की सेल्स के साथ सबसे ज्यादा कमाई करने वाली मीडिया फ्रेंचाइजी की लिस्ट में सबसे ऊपर है। पॉप कल्चर में अपनी अपार लोकप्रियता और प्रेजेंस के कारण कलेक्टर, नॉस्टैल्जिया नर्ड और मशहूर हस्तियां पुराने बेस सेट के यूनिक कार्ड के लिए मोटी रकम चुका रहे हैं। इनमें से एक उन्नीस सौ निन्यानवे का holographic shadowless first edition Charizard है, जैसा लोगन के पास है। इन असली फर्स्ट एडिशन परफेक्ट कंडीशन वाले चरिजार्ड कार्ड की कीमत पांच लाख डॉलर तक हो सकती है। क्यों? क्योंकि इनमें से लगभग पचपन कार्ड ही मौजूद हैं। तो लोगन के पास मौजूद कार्ड की कीमत एक मिलियन डॉलर क्यों है? क्योंकि उसने कार्ड को सिर्फ डेढ़ लाख डॉलर में खरीदा था और यह संभव है कि उसके कवर पर लगे हुए हीरो की वजह से उसकी कीमत बढ़ गई हो। लेकिन चरिजार्ड इकलौते कीमती कार्ड नहीं है। दूसरे first edition base set card, जिनमें ब्लास्टोइज और विंसौर जैसे क्लासिक पोकेमॉन हैं, बेहद महंगे हैं। तो दोस्तों, अपनी माँ से पूछिए कि क्या उनके पास बेसमेंट में छुपा हुआ आपका कोई पुराना पोकेमॉन कार्ड है, क्योंकि उनमें से कुछ से अभी उनका लोन चुकाया जा सकता है। दोस्तों, क्या आप इन चीजों में से अपने पास कुछ ना होने के लिए खुद को कोस रहे हैं? तो ये जानते हुए कि आप इनसे हजारों डॉलर कमा सकते थे, क्यों ना आप अपना फ्रस्ट्रेशन नीचे दे गए लाइक और सब्सक्राइब बटन पर निकाल दें। जी हाँ, उनका ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल कीजिए। अच्छा लगा ना? ऑल राइट, तो कहाँ थे हम? जादू और पैसा। दोस्तों, पोकेमॉन इकलौता ऐसा कार्ड गेम नहीं है जो मोटी कमाई करता है। उन्नीस सौ तिरानवे में जारी किया गया table top card game Magic the Gathering अपनी तरह का पहला ट्रेडिंग कार्ड गेम था। फैंटेसी थीम वाले कार्ड छोटे बेवकूफ लोगों को बहुत आकर्षित करते थे और मेरे जैसे कट्टर फैंस को बूस्टर पैक पर अपना पूरा पैसा खर्च करने में कोई समस्या नहीं थी। भले ही ये पोकेमॉन की तरह कामयाब नहीं रही, लेकिन अकेले 2020 में इसने पाँच सौ इक्यासी मिलियन डॉलर की कमाई की थी। उन्नीस सौ तिरानवे के फर्स्ट एडिशन के कार्ड, जिन्हें अल्फा सेट के रूप में जाना जाता है, प्लेयर्स और कलेक्टर्स दोनों के लिए बड़ी कीमती हैं। कितनी कीमती? <laughs> वेल, अप्रैल 2021 में अल्फा कार्डों का एक ओरिजिनल सील बंद स्टार्टर सेट चौरासी हज़ार डॉलर में बेचा गया था। हालाँकि पूरे खेल में सबसे रेयर और यकीनन सबसे शक्तिशाली कार्ड द ब्लैक लोटस है। यह खास तौर पर खेल में बहुत बेशकीमती है, क्योंकि इसे खेलने के लिए कुछ भी नहीं चाहिए होता है और इसका इस्तेमाल दूसरे हाई पावर कार्ड को जल्दी से अनलॉक करने के लिए भी किया जा सकता है। भले ही अच्छा है, पर फिर भी ये जानकर अभी भी आश्चर्य होता है कि जनवरी में इसके ओरिजिनल डिजाइनर क्रिस रश द्वारा साइन किया गया एक मिंट कंडीशन कार्ड पाँच लाख ग्यारह हजार डॉलर में बेचा गया था। ऐसा माना जाता है कि अभी सिर्फ पाँच हजार ब्लैक लोटस ही इस्तेमाल में हैं और उनमें से कुछ ही अच्छी कंडीशन में है, लेकिन अल्फा और सेकंड बीटा सेट के दूसरे कार्ड की कीमत अभी भी सैकड़ों या हजारों डॉलर हो सकती है। यार कौन जानता था कि 1990 के दशक में एक बड़ा बेवकूफ होना किसी दिन इतना फायदेमंद साबित होगा। कंसोल और कार्टेज। दोस्तों 90 के दशक के बच्चों को अपने पुराने कंसोल याद होंगे, जैसे सेगा मेगा ड्राइव और निंटेंडो गेम क्यूब्स, लेकिन ये अपनी तरह के पहले नहीं थे। ये टाइटल 1980 के दशक के कम जाने जाने वाले गेमिंग सिस्टम जैसे कि सिंक्लेयर जेड एक्स स्पेक्ट्रम को जाता है। आप सोच रहे होंगे कि ये तो सिर्फ एक फैंसी कीबोर्ड है, लेकिन लगभग 40 साल पहले ये गेमिंग टेक्नोलॉजी की ऊंचाई थी, जैसे कि होरेस गो स्कीइंग और नाइट लोर जैसे नामों से पता चलता है। और अगर आज वो आपके पास शानदार कंडीशन में मौजूद हैं तो उन्हें अच्छी कीमत पर बेचा जा सकता है। स्पेक्ट्रम के सुपर कीमती नमूने 900 डॉलर तक बेचे जा सकते हैं और कुछ सील बंद गेम कैसेट 130 डॉलर तक में बेचे जा सकते हैं। कमोडोर चौसठ एक और ऐसा कंप्यूटर था जो 80 के दशक के बच्चों को अच्छी तरह से याद होगा, जो अब तक का सबसे ज्यादा बिकने वाला सिंगल कंप्यूटर मॉडल है। इस कंसोल के लिए सैकड़ों गेम थे, जैसे कि कैसलवेनिया, अल्टिमा वन और द ग्रेट गियाना सिस्टर्स, जिन्हें 80 के दशक के बच्चों ने बड़ी तादाद में खरीदा था। कैसलवेनिया जैसे गेम के साथ, जिसने अपनी पूरी फ्रेंचाइजी बनाई है, जिसकी कीमत लगभग 300 डॉलर है। गेमिंग इंडस्ट्री के लिए एक लॉन्च पैड होने के नाते कलेक्टर अच्छी कंडीशन में इस कंसोल के लिए साढ़े चार सौ डॉलर से ज्यादा भी खर्च करने को तैयार हैं। ये बात और है कि इसका ओरिजिनल मुझे बहुत ही भयानक लगता था। उन्नीस सौ नवासी में निंटेंडो के गेम बॉय के लॉन्च ने 1980 के दशक के हैंड हेल्ड कंसोल के डेवलपमेंट को खत्म कर दिया था। सुपर मारियो वर्ल्ड से लेकर ओरिजिनल पोकेमोन गेम तक सब कुछ खेलकर अगर महीनों नहीं तो कम से कम हफ्तों तक मैं मेरे कंसोल के साथ चिपका रहता था। यार क्या तरीका था जीने का। जब इसे पहली बार रिलीज किया गया था तो गेम बॉय की कीमत नवासी दशमलव नौ नौ डॉलर थी, जो आज के पैसे के हिसाब से लगभग दो सौ डॉलर है। लेकिन अगर वो अभी भी अच्छी कंडीशन में है तो इसकी लगातार कामयाबी और पॉप कल्चर में बढ़ते महत्व के कारण वो इससे कहीं ज़्यादा कीमती हैं। जून 2021 में एक ओरिजिनल गेम बॉय जो अभी भी अपने बॉक्स में पैक था, ईबे पर लगभग एक लाख यूरो में पोस्ट किया गया था, जो कि एक लाख सोलह हजार डॉलर से ज़्यादा है। इसके अलावा गेम बॉय और उनके कार्ट्रिज दोनों ही भारी कीमत पर बिकते हैं। लोकप्रिय गेम जैसे कि पहले बताया गया पोकेमोन सीरीज गेम इसी तरह की शानदार कंडीशन में अभी भी बहुत डिमांड में है। इनफैक्ट एक सिंगल सीलबंद पोकेमोन रेड कार्ट्रिज जो पहली बार रिलीज होने पर लगभग तीस डॉलर की थी, 2021 में लगभग अट्ठारह हजार डॉलर में पोस्ट की गई थी। और ये कोई अकेली घटना नहीं थी।
एक और रेयर सीलबंद पोकेमॉन येलो कार्ट्रिज हाल ही में सोलह हज़ार डॉलर से ज़्यादा में पोस्ट की गई थी। यहाँ तक कि अच्छी कंडीशन में इस्तेमाल किए गए कार्ट्रिज की कीमत भी 150 डॉलर तक हो सकती है। लेकिन जब पुरानी कार्ट्रिज की बात आती है तो कुछ ही आपको सुपर मारियो फ्रेंचाइजी जितना पैसा कमा कर दे सकते हैं। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कलेक्टर दुनिया के पहले 3D platform game Super Mario 64 जैसे ग्राउंड ब्रेकिंग गेम को बहुत महत्व देते हैं, क्योंकि वो प्यारा 8 बिट प्लम्बर कल्चरल सिग्निफिकेंस का एक आइकन बन गया था। जुलाई 2021 में N64 game का एक सील्ड लगभग नया मॉडल 1.56 मिलियन डॉलर में बिका था। यार, कितना बेवकूफ़ था मैं कि अपनी गेम को खोलकर उससे खेलता रहा। तामागोची चिंग्स। दोस्तों 1990 के दशक से एक और स्टाइल एक अंडे के शेप में एक खूबसूरत डिजिटल की चेन के रूप में वापस आ गई है। ये छोटे गैजेट दुनिया के पहले डिजिटल पेट्स थे जो लगातार खेलने, क्लीन करने और उन्हें फ़ीड करने के लिए उनके मालिकों पर डिपेंडेंट थे। और अगर आप ये चीज़ें नहीं करते हैं तो ये एक असली पालतू जानवर की तरह ही मर जाएँगे। लेकिन आप हर बार एक और हैच कर सकते हैं और फिर इसे इस भयानक प्रोसेस को शुरू कर सकते हैं। उन्नीस सौ छियानवे के इस ओरिजिनल बंदाई नेमको की कीमत उस समय सिर्फ़ सत्रह दशमलव नौ नौ डॉलर थी, जो आज लगभग तीस डॉलर है। ग्राफिक डिज़ाइन से लेकर फ़ैशन तक हर चीज़ में 1990 के दशक की स्टाइल की वापसी के कारण तामागोची अचानक लौट आए हैं और इसलिए 1990 के दशक के ओरिजिनल तामागोची की कीमत, जो अभी भी उनके बॉक्स में ही बंद है, बढ़ गई है। ईबे लिस्टिंग के हिसाब से वो पचास डॉलर से लेकर एक हज़ार डॉलर तक बिकते हैं, लेकिन जो बॉक्स में नहीं है और बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं है, वो भी लगभग तीस डॉलर में बिकते हैं। वेल, कम से कम ये एक असली मरे हुए पालतू जानवर के लिए आपको जितना मिलेगा उससे कहीं ज़्यादा ही है। कॉमिक बुक कैश इन। दोस्तों, फ़िल्मों के कारण बहुत से लोग आज बेहद लोकप्रिय मार्वल और डीसी यूनिवर्स का मजा लेते हैं, लेकिन उनके कॉमिक बुक वर्जन उतने मशहूर नहीं थे। कॉमिक्स खास तौर पर हमेशा बच्चों की ही किताब रही है, फिर भी कुछ बड़े भी उन्हें पसंद करने लगे हैं। अब इन ओरिजिनल सुपर हीरो की कहानियाँ जो आज सिल्वर स्क्रीन पर हावी हैं, कलेक्टरों के लिए हज़ारों या लाखों डॉलर की हो सकती हैं। उदाहरण के लिए कैप्टन अमेरिका की पहली कॉमिक्स 1942 में 25 सेंट में बिकी थी, लेकिन अब उसकी कीमत लगभग बीस हजार डॉलर है। एक्शन कॉमिक्स, जिसमें सुपरमैन का पहला इंट्रोडक्शन था, ओरिजिनली उन्नीस सौ अड़तीस में 10 सेंट की थी और आश्चर्यजनक रूप से 2021 में नीलामी में 3.2 मिलियन डॉलर में बेची गई थी। यहाँ तक कि कम जाने माने हीरो भी कॉमिक बुक्स में मौजूद हैं, जो अभी भी बेहद कीमती हैं। अमेजिंग मैन कॉमिक पाँच ने उन्नीस सौ उनतालीस में अमेजिंग मैन की शुरुआत की थी, जो अपनी शक्तियों की मदद से अपने मुँह से सांपों से लड़ता था। भले ही उस समय इसकी कीमत सिर्फ़ 10 सेंट थी, लेकिन उनमें से एक को हाल ही में तिरसठ हजार दो सौ पचास डॉलर में बेचा गया था। 1940 में एडवेंचर कॉमिक 28 ने आवा मैन को पेश किया, जो शायद ही कभी देखा गया डीसी हीरो है, जो जादुई आवा ग्लास से जुर्म के खिलाफ लड़ता है। इस कॉमिक्स की सिर्फ़ 28 कॉपियां मौजूद हैं, इसलिए वो चाहे जो कुछ भी करता है, उसका इंट्रोडक्शन इन कॉमिक्स की कीमत को लगभग चौवन हजार डॉलर के करीब पहुंचाता है। हे भगवान, काश के मेरे दादा एक किताबी कीड़े रहे होते।
बोबा फेट स्टैक। दोस्तों, अगर आप स्टार वॉर्स पसंद करते हैं तो हो सकता है कि शायद आपने फ्रेंचाइजी के इन खिलौनों के साथ फ़िल्मों से अपने पसंदीदा सीन की नकल करने की कोशिश की होगी। सत्तर के दशक में इन खिलौनों की कीमत कुछ डॉलर हुआ करती थी, लेकिन अब जब डिज्नी ने स्टार वॉर्स को खरीद लिया है, ये खिलौने दुनिया भर में हिट हो गए हैं और बहुत ही मशहूर हैं और उनमें से कोई भी उन्नीस के Boba Fett J slot rocket firing prototype से ज़्यादा लोकप्रिय नहीं था। ऐसे सिर्फ़ सौ प्रोटोटाइप खिलौने ही बनाए गए थे, क्योंकि उनके फायरिंग मैकेनिज्म में प्रॉब्लम होने के कारण उनका प्रोडक्शन रोक दिया गया था और उसे एक बहुत ही सिंपल लेजर गन से बदल दिया गया था। 10 सेंटीमीटर लंबे इस खिलौने की कीमत बहुत ज़्यादा है, चाहे उसकी कंडीशन कुछ भी हो, क्योंकि वो बहुत ही रेयर है। लेकिन 2019 में अपने ओरिजिनल बॉक्स में एक एकदम नया एक डॉलर से ज़्यादा में बेचा गया था। सॉरी, क्या मैंने एक डॉलर कहा? मेरा मतलब एक लाख पिचासी हज़ार आठ सौ पचास डॉलर था। लेकिन इनमें से करीब छब्बीस की पहचान हो पाई है। इसका मतलब है कि किसी बेवकूफ़ के पास पहले से ही एक हो सकता है। ये जाने बिना कि उसकी कीमत क्या हो सकती है। ऐसा लगता है कि ये पता लगाने का समय आ गया है। क्या आपके माता पिता बिग बोबा के फैंस थे? बिग बिनी बेबीज। दोस्तों 1990 के दशक में बहुत सारे लोगों ने big Beanie baby band wagon खरीदा था। अपने trademark T Y heart shaped label वाले ये खूबसूरत कलेक्टिबल बीन बेयर हर जगह देखे जा सकते थे और हर खिलौने की कीमत 10 डॉलर से 75 डॉलर तक थी। सभी 822 वैरायटियों को इकट्ठा करने की कोशिश करना निश्चित रूप से महँगा था, लेकिन 2000 के दशक में उनकी लोकप्रियता कम हो गई थी। उनमें से ज़्यादातर आज बेकार हो गए हैं। हालाँकि अभी भी कुछ कलेक्टर्स अपनी तरह की इन अनोखी खिलौनों के लिए बहुत सारे पैसे देने के लिए तैयार हैं, जैसे कि चमकीले सफ़ेद वैलेंटिनो बेयर के। कलेक्टर्स कई खामियों के साथ एक यूनिक मॉडल की तलाश में हैं, जिसे गलती से 1990 के दशक के बीच लॉन्च किया गया था। एक वैलेंटिनो जनवरी 2019 में बाज़ार में बहुत सारी खामियों के साथ दिखाई दिया था। इसकी नाक काली के बजाय भूरी थी। लेबल पर येलो स्टार के बजाय एक व्हाइट स्टार था। पीवीसी प्लेट्स थे और टैग पर कई गलतियाँ थीं। और ये गलतियों से भरा बेयर कितने में बेचा गया था? आश्चर्यजनक रूप से ये बयालीस हजार तीन सौ डॉलर में बिका था। अपनी कंडीशन के हिसाब से दूसरे बहुत कम में बिक सकते हैं भाई। लेकिन अगर आपको याद है कि आपके पास भी कहीं एक रखा हुआ है तो आपको उसे जरूर ढूंढना चाहिए। गोबल्स नाम का एक फ्लफी टर्की एक और मशहूर खिलौना था। वैलेंटिनो की तरह वो टैग पर हुई गलतियों और डबल वेडल की वजह से दूसरे खिलौनों से अलग था। उनमें से कई पुरानी कंडीशंस में अभी भी ईबे पर मौजूद हैं और उनकी कीमत 6500 डॉलर से ज्यादा है। ये एक ऐसा टर्की के लिए बहुत ज्यादा है जिसे आप खा भी नहीं सकते। लेकिन प्रिंसेस उन सब में से सबसे अजीब है। उन्नीस में प्रिंसेस डायना की मौत की याद में इस खूबसूरत बैंगनी भालू को लॉन्च किया गया था। मुझे पूरा यकीन है कि वो यही चाहती होगी, लेकिन आज भालू किस चीज से बना था उसके आधार पर इसकी कुछ कीमत हो सकती है। उनमें से ज्यादातर पॉलीथिन या पी और पैलेट से बने थे।
जो अब काफी बेकार हैं, लेकिन जो पॉलीविनाइल क्लोराइड या पीवीसी और पैलेट से भरे हुए हैं वो ज्यादा कीमती हैं, जिनमें से एक को जनवरी 2019 में दस हजार डॉलर की भारी कीमत पर बेचा गया था। लेकिन भालुओं की कीमत का दावा करने वाली सनसनीखेज समाचारों की झड़ी लग गई है और बहुत सारे सेलर्स ने अपनी प्रिंसेस को लगभग 9 लाख डॉलर की कीमत पर ऑनलाइन पोस्ट किया है। असल में तो उनमें से ज्यादातर वेयर उसके एक हिस्से के लायक भी नहीं है, लेकिन अगर आप इस तरह से एक भालू पर करीब एक मिलियन डॉलर खर्च करने को तैयार हैं तो शायद आपको इसके बजाय काउंसलिंग पर पैसा खर्च करने के बारे में सोचना चाहिए। हैप्पी मील टॉयज। दोस्तों, एक बच्चे के रूप में मैकडॉनल्ड्स आने का सबसे अच्छा हिस्सा वो खिलौना था जो आपको अपने हैप्पी मील के साथ मिलता था। अक्सर एक सेट के हिस्से के रूप में, और डायबिटीज होने के खतरे को उठाते हुए बच्चे अपने माँ बाप से उन्हें हैप्पी मील खरीदने के लिए कहते थे ताकि वो उन्हें इकट्ठा कर सकें। वाह रोनाल्ड, इसे कहते हैं स्मार्ट मार्केटिंग। लेकिन इन मुफ्त खिलौनों को अक्सर बाद में फेंक दिया जाता था, पर कुछ और खिलौने जो दूसरी फ्रेंचाइजी के प्रमोशन का हिस्सा थे आज कलेक्टर्स के लिए बहुत कीमती हैं। उनका उन्नीस सौ छियानवे का एक सौ एक डालमेशियन सेट जो फिल्म की रिलीज से जुड़ा था बहुत मशहूर था। मैकडॉनल्ड्स रेस्टोरेंट के बाहर सभी उम्र के लोग एक सौ एक डालमेशियन खिलौनों में से एक को हथियाने की कोशिश करने के लिए लाइन में खड़े रहते थे और उन्होंने एक वैलिडिटी सर्टिफिकेट भी इसमें शामिल किया था और उन्हें एक यूनिक कलेक्टर बॉक्स में पैक किया गया था। एक पूरा सेट अब लगभग दो सौ बीस डॉलर में बेचा जाता है, जिनमें से कुछ की कीमत चार सौ डॉलर के आसपास लिस्ट की गई है। यहाँ तक कि सही खरीदार के लिए एक या दो खिलौनों की कीमत भी कुछ डॉलर होती है। लेकिन ये सिर्फ डालमेशियन नहीं है जिनकी कीमत ज्यादा है। उन्नीस सौ चौरानवे में पावर रेंजर्स के पागलपन की ऊंचाई के दौरान लॉन्च किए गए छह माइटी मॉर्फिन पावर रेंजर्स का एक पूरा सेट अच्छी कंडीशन में लगभग साढ़े तीन सौ डॉलर तक में बिक सकता है। यार, मुझे अपने हैप्पी मील टॉयज को संभाल कर रखना शुरू कर देना चाहिए। वीएचएस की धोखेबाजी। दोस्तों, क्या आपको याद है कि जब आप छोटे थे तब वीएचएस टेप पर फिल्में देखा करते थे? ईंट के आकार के कैसेट उन्नीस सौ सत्तर के दशक में बनाए गए थे और इन्हें होम वीडियो इंडस्ट्री का आधार माना जाता था। अब किसी के पास भी वीएचएस प्लेयर नहीं है, लेकिन कुछ लोग कैसेट को पुराने दिनों की यादों के रूप में संभाल कर रखते हैं और अब उनकी कीमत बहुत ज्यादा हो सकती है। वॉल्ट डिज्नी स्टूडियो की एनिमेटेड फिल्में पहली बार उन्नीस सौ नब्बे के दशक में वीएचएस पर रिलीज हुई थी, जिनके title Snow White, Beauty and the Beast और द जंगल बुक जैसे थे। जैसे जैसे दो हज़ार दस के दशक के बीच में यादों को इकट्ठा करने की मांग बढ़ी, ये बात फैल गई कि इनमें से बीस डिज्नी वीएचएस टेप, जिन्हें ब्लैक डायमंड कलेक्शन कहा जाता है, बहुत कीमती थे। नीलामी की साइटों पर लिस्टिंग दिखाई देने लगी, जिनमें अच्छी कंडीशन वाले टेपों की कीमत पाँच सौ प्रति पीस से लेकर बारह हजार आठ सौ डॉलर तक थी। लेकिन इससे पहले कि आप अपनी माँ को फोन करें और पुराने डिज्नी टेप के बारे में पूछें, समझ लीजिए कि ये पुरानी बात सिर्फ मार्केटिंग के लिए थी। पुराने वीएचएस कलेक्टर सामने आए और उन्होंने दावा किया कि चूंकि उस समय ब्लैक डायमंड इतने बड़े स्तर पर बनाए गए थे, इसलिए उनकी कीमत बहुत कम थी। उन्होंने पूरी बात को एक धोखा कहा, इस सच के बावजूद कि इसने कम से कम एक कलेक्टर को अपनी तरफ आकर्षित किया था। ईबे ऑस्ट्रेलिया के हिसाब से दो हज़ार उन्नीस में डिज्नी ने उन्नीस सौ निन्यानवे मुलान का एक वीएचएस इक्कीस हजार एक सौ ग्यारह ऑस्ट्रेलियाई डॉलर में बेचा था।
ये लगभग पंद्रह हजार अमेरिकन डॉलर जितना था। ये जानते हुए कि ज्यादातर लिस्टिंग चालीस डॉलर से कम है, मुझे लगता है कि खरीदारी ने इसकी अच्छी खासी कीमत चुकाई है भाई। Harry Potter and the Chamber of Riches. यार अगर आपने हैरी पॉटर के बारे में कभी नहीं सुना है तो वो चट्टान कितनी बड़ी थी जिसके नीचे आप रह रहे थे। उन्नीस सौ संतानवे में जब जे के राउलिंग की किताब Harry Potter and the Philosopher's Stone की पहली 500 कॉपियां रिलीज हुई, तब इस जादूगर बच्चे की जादुई दुनिया की शुरुआत हुई। इसमें बहुत सी मिसप्रिंट, स्पेलिंग मिस्टेक्स और पीछे एक बदसूरत जादूगर की तस्वीर थी जिसका जिक्र किताब में कहीं नहीं किया गया था। अपनी तमाम कमियों के बावजूद ये रातों रात एक सनसनी बन गई थी। इसकी अपार कामयाबी की बदौलत ये मूवी डील, मार्केटिंग लाइसेंस और यहाँ तक कि वीडियो गेम के कारण 25 बिलियन डॉलर की फ्रेंचाइजी बन गई है।
Thanks again, Harry. You're a real friend.
अब अगर आप मेरी तरह हैं और छोटे होने पर इन्हें पढ़ा करते थे तो इस बात की संभावना है कि पुरानी यादों की वजह से आपने उन्हें कहीं पर रख दिया होगा, लेकिन आज उन फर्स्ट एडिशन बुक्स की अच्छी खासी कीमत है। जुलाई 2021 में जेके द्वारा साइन की गई एक first edition hard cover perfect condition copy अस्सी हजार पाउंड, लगभग एक लाख दस हजार डॉलर में बिकी थी। कुछ दूसरी जिनकी हालत थोड़ी खराब है वो इकतालीस हजार डॉलर तक में बिक सकती हैं, लेकिन इतना काफी नहीं है। अगर आप एक सुपर फैन थे और सभी बुक्स के पहले और दूसरे एडिशन को इकट्ठा करने में कामयाब रहे तो आज ऑक्शन हाउस में उस कलेक्शन की कीमत पंद्रह हजार डॉलर तक हो सकती है।
Bloody hell!
कीमती विनाइल। दोस्तों मैं तो सीडी और कैसेट सुनते हुए बड़ा हूं, इसलिए मैं रिकॉर्ड के आकर्षण को कभी नहीं समझ पाया। बीसवीं सदी में म्यूजिक सुनने के लिए मॉड्यूलेटेड डिस्क सबसे लोकप्रिय तरीका था, लेकिन जब 1980 का दौर शुरू हुआ तो उन्हें डिजिटल डिस्क से बदल दिया गया था। लेकिन 2007 में रिकॉर्ड एल्बम्स ने फिर से लोकप्रियता हासिल करना शुरू कर दिया, क्योंकि कई संगीत प्रेमियों ने दावा किया है कि वे बहुत बेहतर हैं और डिजिटल म्यूजिक से अलग एक खास समय में बैंड्स द्वारा सिर्फ कुछ ही रिकॉर्ड एल्बम प्रिंट किए गए थे, इसलिए वो जितने रेयर हैं उतनी ही ज्यादा उनकी कीमत हो सकती है। 2006 में 60 के दशक के बेहद लोकप्रिय rock band the Velvet Underground ने नीलामी के लिए उनके एक रिकॉर्ड को रखा था, जिसमें कई गाने शामिल थे जो उनके डेब्यू लैंडमार्क एल्बम में दिखाई दिए। ये अब तक के बनाए गए दो में से एक था और इसकी अहमियत के कारण ये पच्चीस हजार दो सौ पचास डॉलर में बिका था। लेकिन कीमती होने के लिए एक रिकॉर्ड का इतना यूनिक होना जरूरी नहीं है। बीटल्स के album Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band को 60 के दशक में रिलीज किया गया था, जिसकी दुनिया भर में लगभग 32 मिलियन कॉपियां बिकी थीं। 2013 में सभी चार मेंबर्स द्वारा ऑटोग्राफ की गई एक सिंगल कॉपी दो लाख नब्बे हजार डॉलर में बेची गई थी, लेकिन अच्छी स्थिति में अनसाइंड ओरिजिनल वर्जन भी 800 डॉलर से ज्यादा में बेचे जा सकते हैं। यार ये आपकी दादी से मिलने और ये देखने का टाइम हो सकता है कि क्या वो बीटल्स की फैन थी।
बिग टिकट टैकल। दोस्तों, क्या आपके दादाजी को मछली पकड़ना पसंद था? अगर था तो वो शायद एक हुक का इस्तेमाल करते होंगे जो एक चमकदार छोटी चीज होती है जो मछली का ध्यान आकर्षित करने के लिए हुक से जुड़ी होती है। जबकि आज इस्तेमाल किए जाने वाले ज्यादातर हुक काफी कलरफुल होते हैं। कुछ पुराने ऐसे हैं जो बहुत कीमती हैं और मॉडर्न हुक्स की तुलना में कम कलरफुल होते हैं। ओहायो में रहने वाले गनस्मिथ रिले हास्किल ने अठारह में एक छोटे मछली के शेप जैसे हुक को डिजाइन किया था और उन्हें पेटेंट कराया था। मेटल के हुक ऊपर से कॉर्क और नीचे की तरफ लेड से बने होते थे, जो हुक को पानी में सीधा रखते थे। उन्हें शायद एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को दिया गया था क्योंकि वे बेहद मजबूत थे और ये अजीब नहीं होगा अगर उनमें से कुछ को बेसमेंट में पुराने टैकल बॉक्स में रखकर भुला दिया गया हो। लेकिन अपनी तरह के पहले होने के नाते कॉपर और ब्रास के इन हुक्स ने दुनिया भर में मछली पकड़ने वाले शौकीनों के बीच लोकप्रियता हासिल की है, इतनी ज्यादा कि एक स्पेशल जाइंट हास्किल 2003 में एक लाख दो हजार डॉलर में बिका था। ऐसा लगता है कि आपके दादाजी के पुराने एंगलिंग गियर के साथ मछली पकड़ने का समय आ गया है। कीमती मेसन जार। दोस्तों, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपकी दादी के पुराने जमाने के मेसन जार आपको कुछ पैसा दिला सकते हैं तो आप सोचेंगे कि मेरा दिमाग खराब हो गया, लेकिन इससे पहले कि आप पागल खाने में फोन करें मैं आपको समझाता हूँ। मेसन जार का आविष्कार अमेरिका में हुआ था और ये दुनिया का पहला patent seal tight glass jar है। उन्हें 1800 के दशक में खाने को खराब होने से रोकने के लिए बनाया गया था। उस वक्त जब मजबूत चीजें बनाई जाती थीं, इन मोटे कांच के कंटेनर्स को पीढ़ी दर पीढ़ी परिवार में सौंप दिया गया था। एक बेहतरीन आविष्कार होने के नाते 1870 में बने इस तरह के पहले बेहतर स्क्रू कैप जार में से कुछ की कीमत आज लगभग पचास डॉलर है। अठारह सौ छियासी में डार्क ग्लास से बने फ्रूट जार जिनमें मजबूत लोहे की क्लैंप वाली कैप होती है, जिनकी कीमत तीन हजार डॉलर तक होती है, और ये वॉरेन वैन विलियट डिजाइन वाले जार की कीमत तेईस हजार पांच सौ डॉलर है। हाँ, मुझे पता है कि अजीब लगता है कि ग्लास और मेटल के एक टुकड़े की कीमत इतनी ज्यादा हो सकती है, लेकिन मुझे अभी भी पागल खाने की सलाखों के पीछे मत भेजिए भाई। इस मेसन जार की सीलिंग प्रॉपर्टीज को बेहतर बनाने के लिए कैप के ऊपर एक क्लैंप को नीचे एक तार से बांधा गया था। इनमें से पहला अठारह सौ इक्यासी में बनाया गया था, लेकिन अठारह सौ पिचासी में फैक्ट्री में आग लग गई थी, जिससे ज्यादातर जार जलकर राख हो गए थे। जो बचे हुए हैं वे उन्नीसवीं सदी की तकनीक के बहुत ही अनोखे नमूने माने जाते हैं, इसलिए एंटीक डीलर्स के लिए ये बहुत ही कीमती हैं। हाँ तो भैया, अब कौन पागल है यार, मैं तो जा रहा हूँ अपने घर के बेसमेंट के टटोलने। क्या आपको लगता है कि इनमें से कोई चीज़ आपके स्टोर रूम में छिपी हो सकती है, या क्या आपको अपने घर में कभी कुछ ऐसा मिला है जिसके बारे में आपको अंदाजा नहीं था कि ये इतना कीमती है? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं, और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।